ओके, ये वाला आपका लास्ट जो टर्म एंड सेक्शन था वो उसमें ये क्वेश्चन आया था, ठीक है। अब मैं ये चीज़ आप लोग को समझाऊंगा कि क्या है ये, ठीक है। तो नरेटिव टेक्स्ट का मतलब क्या है, पहले मैं एक चीज़ शॉर्ट, शॉर्ट में बता देता हूँ। कोई भी चीज़ जिसको नरेट किया जाता है, कोई भी स्टोरी फॉर्म में या ऑडियंस में आप कहीं पर भी देख रहे होगे, आपको एक चीज़ का सेटिंग के बारे में बताया जा रहा है। एक स्टोरी फॉर्म में कोई नरेट कर रहा है कि ये स्टोरी में ये चीज़ हो रहा है, ठीक है। आप रेडियो में भी सुने होंगे या कोई चीज़ में आप अगर शायद मूवी में भी देखे होंगे कि स्टार्टिंग में एक नरेट किया जाता था, दस साल पहले एक चीज़ कुछ हुआ था, ठीक है। या स-, बुक में भी आप देखे होंगे कि कोई नरेट कर रहा है, कोई एक पर्सन है जो वो चीज़ को समझा रहा है आप लोग को, जो कि वो चीज़ को आपको इंट्रोड्यूस कर रहा है और आपको बता रहा है। ये भी, यहाँ पर भी इंट्रोडक्शन होता है, बट यहाँ समझाने के लिए होता है, ठीक है। बट यहाँ पर क्या है कि ये चीज़ को आपको बताया जा रहा है कि क्या चीज़ होने वाला है या क्या चीज़ आप देखने को या सुनने को आपको मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसमें डेफिनेशन है, मैं जस्ट आपको एक ओवरव्यू बता दिया। नरेटिव का मतलब है नरेट, या उस चीज़ को आपको एक्सप्लेन करना, ऐसे करके उसको नरेट करके एक फॉर्म ऑफ एक्सप्लेनेशन में। अगर आप देखिएगा, narrative text is writing that tells a story, ठीक है, एक कहानी बताया जाता है। मेन चीज़ मैं एक इंट्रोडक्शन दे देता हूँ क्योंकि इंट्रोडक्शन के बिना आप लोग को समझ में नहीं आएगा अगर कोई क्वेश्चन पूछे तो। It can be made up story, fiction और one that is based on real events. तो रियल इवेंट्स के ऊपर में या स्टोरी कुछ भी हो सकता है, जैसे मैंने पहले भी बताया कि आपको रियल इवेंट्स का या स्टोरी के बारे में आपको बताना है। To narrate is the verb use to describe the act of telling a story. आप कोई भी स्टोरी जब आप बोलते हो या कोई भी स्टोरी आपको कोई बताता है, अच्छा ठीक है आपने क्या पढ़ा है वो चीज़ आप हमको समझाओ। जैसे मैं अभी नरेट कर रहा हूँ आप लोग को ये चीज़ को समझा रहा हूँ, ठीक है। तो ये आप चीज़ को आप कोई स्टोरी या कोई चीज़ को आप बता रहे हो, ठीक है। So a narrative is the story and the narrator is the person telling the story. तो अगर नरेटिव टेक्स्ट में अगर आप देखिएगा तो नरेटिव है आपका स्टोरी, जो स्टोरी जो है वो एक नरेटिव है, और नरेटर या बोलने वाला जो स्पीकर जो है वो आपका नरेटर कहलाता है, जो स्टोरी को समझाता है। This can be factual as well as fictional narratives, जो आपका, अ, रियलिटी में भी हो चुका है या उसका, अ, फिक्शनल भी वो एक नरेटिव हो सकता है, ठीक है। Descriptive text as well as argumentative narratives, descriptive as well as argumentative narratives. तो ये आपका डिस्क्रिप्टिव नरेटिव भी हो सकता है जहाँ पर आप कोई चीज़ को डिस्क्राइब कर रहे हो, या आर्ग्यूमेंटेटिव नरेटिव्स भी हो सकता है, या एक्सपोजिटरी नरेटिव भी हो सकता है, जैसे आपका टर्म एंड सेक्शन में भी आया था जहाँ पर एक्सपोजिटरी नरेटिव का एक एग्जाम्पल दिया गया है, ठीक है। तो वो आप अगर नहीं देखें तो वीडियो जरूर से देख लीजिएगा। In a way narrative writing can encapsulate a variety of purposes into its creation. तो आपका ये अगर देखिएगा मेन क्या है, स्टोरी या आपका कोई चीज़ को रियल इवेंट्स को अगर आप देखिएगा तो ये चीज़ को बोलने के लिए है या नरेटिव करने के लिए है। तो आपका मेन कीवर्ड क्या है, नरेटिव, नरेटर, स्टोरी बताना, ये चीज़ को समझाना।
ठीक है। फिर हम लोग नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, ये फर्स्ट पैराग्राफ आपका डेफिनेशन के लिए सबसे मेन है, ठीक है। तो आप, अ, देखिएगा, creativity plays a crucial role in the fiction and non fiction narratives as well as how you tell a story, ensures the effect you wish to have on your readers. तो आप कैसे करके एक स्टोरी को बताते हो वो आपका रीडर्स में एक बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट, मतलब बहुत अच्छा एक इंप्रेशन छोड़ता है कि कैसे करके आप वो चीज़ को समझा रहे हो, ठीक है। फिर फीचर्स ऑफ नरेटिव, uh, टेक्स्ट क्या है, तो ये वीडियो लंबा जाएगा, I don't know about the quality of the video, I am trying my best कि इसका क्वालिटी थोड़ा बेटर हो पाए, क्योंकि अभी वेदर कंडीशंस थोड़ा ठीक नहीं है, but still let's hope for the best कि बेटर क्वालिटी ही आप लोग देख पाए जब वीडियो देखते हैं तो, ठीक है। फीचर्स ऑफ नरेटिव टेक्स्ट क्या है कि थीम है यहाँ पर बताया गया, तो ये आपका लास्ट ईयर का जो टर्म था इसमें आपको बताया गया है। थीम क्या है, थीम एक ऐसा चीज़ है जो एक चीज़ का central element of a story है, या अर्थात ऑथर क्या बोलना चाहता है, what does the author wants to say in a particular story और अ नॉवल। अब यहाँ पर एक ट्रिक है कि लास्ट टाइम क्या पूछा गया था कि, अ, what are the five elements of a story. यहाँ पर अगर देखिएगा तो स्टार्टिंग में कहीं पर लिखा नहीं है कि ये five elements of a story है। यहाँ पर अगर आप देखिएगा तो स्टोरी में जैसे आपका क्वेश्चन को घुमा दिया गया है, स्टार्टिंग में आप देखिएगा कि नरेटिव का मतलब क्या था कि टेलिंग ऑफ अ स्टोरी, तो you are suppose to understand कि क्या है नहीं है, ठीक है। अंदर से आएगा बट आपका दिमाग आपका वो टाइम में ब्लैंक नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसे टाइप के भी क्वेश्चंस आते हैं। तो लास्ट टाइम ऐसा कुछ क्वेश्चन आया था कि थोड़ा ट्विस्ट कर दिया था क्वेश्चन को, बट अल्टीमेटली इसका मतलब यही है कि थीम, सेटिंग, ठीक है, ये सब चीज़ है, characters, point of, uh, point of view और प्लॉट, ठीक है, ये फाइव थिंग्स है। अब थीम क्या है, थीम को जैसे मैंने समझा रहा था कि central point of a story है, ये राइटर क्यों लिख रहा है, what is the purpose of the writing. अगर वो थीम अगर देखिएगा, हम हमेशा आप देखिएगा कि थीम आपका ज़्यादातर नॉवेल्स या स्टोरीज में रहता है, चाहे शायद वो वुमेन एम्पावरमेंट के ऊपर में लिख रहा है या कोई चीज़ का आपका चीज़ को समझाने के लिए वो लिख रहा है कि कोई चीज़ में ग्रीड के बारे में सम-, समझाने की कोशिश कर रहा है कि greed is, uh, not good for, uh, anything. तो ये एक थीम रहता है, ठीक है। तो थीम के बिना एक स्टोरी नहीं बनता है। तो पहला जो राइटर होता है ना, उसका purpose of the writing of the story, या व्हाट इज द पर्पस, या what is the idea, the central element of writing a story, ये आपका थीम है, ठीक है। फिर है क्या कि central idea of writing of a story is uh, is theme. तो why the, uh, what is the purpose, ठीक है, जैसे वॉर हुआ या कुछ एक चीज़ को नैरेटिव को एस्टैब्लिश करने के लिए थीम बहुत ज़रूरी है। फिर है सेटिंग। सेटिंग क्या है कि कहाँ से कौन प्लेस में लिया गया है, ठीक है, जहाँ पर नैरेटिव डेवलप करता है। अब चलिए एग्जाम्पल देना पड़ेगा क्योंकि बिना एग्जाम्पल का कोई चीज़ मैं समझाता नहीं हूँ, स्पेशली इंग्लिश का।
चीज़ को। तो सेटिंग क्या होता है, जैसे सपोज आपका शेक्सपियर के प्लेज में आप देखे होंगे कि कोई पैलेस में हो रहा है, ठीक है, तो वहाँ पर स्टार्टिंग में कुछ नरेटिव दिया जाता था, ठीक है, कि आपका यहाँ पर से पैलेस से फिर से वो चेंज हो गया फॉरेस्ट में, अब फॉरेस्ट से वो फिर से चले आया पैलेस में, पैलेस के बाद वो चले गया फिर कोई और जगह में, ठीक है, ये एक हाउस में या एक रूम इन द पैलेस में, या डंकन डंकन का जब मर्डर हुआ था तो वो वाला सेटिंग में बताया जा रहा है। तो ये जो है ना, ये सेटिंग है कि कहाँ पर हो रहा है, ताकि आप बता पाए कि वो जो प्लेस है वो चेंज हो रहा है, ठीक है, या कौन से प्लेस में हो रहा है, वो चीज़ आप बता रहे हो कि सेटिंग क्या है, ठीक है। फिर है कैरेक्टर्स। अब कैरेक्टर्स क्या है, कैरेक्टर्स आपका कुछ भी हो सकता है, इनएनिमेट ऑब्जेक्ट, इनएनिमेट कैरेक्टर्स हो सकता है, एनिमेट कैरेक्टर्स हो सकता है, लिविंग हो सकता है, नॉन लिविंग हो सकता है, ठीक है। आप ये खुद भी अगर फॉर्म करोगे ये चीज़ को तो भी चलेगा। मैं जो कीवर्ड्स आपको बताता हूँ वो आप चीज़ को ध्यान से देखो। चार कीवर्ड्स में ही मैंने ये चीज़ को बता दिया कि कैरेक्टर्स क्या है, इनएनिमेट, एनिमेट, आपका, लिविंग, नॉन लिविंग। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप देखिएगा कोई भी शॉर्ट स्टोरी में, कोई भी छोटे शॉर्ट स्टोरी में अगर आप देखिएगा तो पेंसिल जो कि लिविंग नहीं है वो आपका वो बात करने लग जाता है, ठीक है, या कोई जो आपका एनिमल्स जो है वो बात करने लग जाता है, या आपका लिविंग बींग्स का भी जो कैरेक्टर्स है वो कैरेक्टर प्ले करता है। तो कैरेक्टर्स आपका ये होता है कि एक पर्टिकुलर जो स्टोरी या नॉवल में है वो चीज़ को परफॉर्म करते हैं या इनैक्ट करते हैं, वो आपको स्टोरी को बताते हैं कि किसका क्या चीज़ का है, ठीक है, क्या रोल प्ले करते हैं वो लोग, कैसे टाइप का कैरेक्टर है, ये सब चीज़ में आप देखिएगा। इसमें आप और एक चीज़ भी एग्जाम्पल दे सकते हैं। देखिए मेरा यहाँ पर बुक से जहाँ ख़त्म होता है वहाँ से मैं रिलेट करता हूँ, क्योंकि if you see the more you think the better you can write. तो मैं क्या करता हूँ, मैं कोर्सेज को अभी साथ में लेके आता हूँ। तो अभी हम लोग BEGC 133 का एक चीज़ देखेंगे कि कैरेक्टर्स में हम लोग का दो चीज़ दिया गया था कि flat characters and round characters. तो आप बोल सकते हो कि लाइक कैरेक्टर्स के बारे में आप बताएँ कि इनएनिमेट, एनिमेट, ये सब चीज़ बताएँ कि ये डिफरेंट टाइप ऑफ कैरेक्टर्स होता है। फिर आप ये भी बोल सकते हो कि the two types of characters, जैसे बहुत पॉपुलरली इन्होंने एक है फ्लैट कैरेक्टर्स और राउंड कैरेक्टर्स। फ्लैट कैरेक्टर्स और राउंड कैरेक्टर्स क्या था आपका BEGC 133 में भी आप पढ़े थे, आई थिंक सो वो BEGC 134 या 133 में ये कोर्स में भी था, ठीक है। तो फ्लैट कैरेक्टर्स और राउंड कैरेक्टर्स था। तो ये सब चीज़ ना जब आप इसको एग्जाम्पल में दोगे या चीज़ को समझाओगे, ये शायद फ्लैट कैरेक्टर्स ऐसा कुछ है या राउंड कैरेक्टर्स ऐसा कुछ है, अगर आप वो चीज़ को डिफाइन कर पाए ना अपने लैंग्वेज में भी जब आप पढ़ते हो, तब आप वो चीज़ को ऑटोमेटिकली वो चीज़ को ईजी करोगे, ठीक है। There has been no rule set if you can try and think about the things to be easier enough, ठीक है। तो जहाँ से बुक का चीज़ ख़त्म होता है वहाँ से आपका स्टडीज़ का कितना नॉलेज है, कितने अच्छे से आप पढ़े हो, उस चीज़ का आपका नॉलेज स्टार्ट होता है, ठीक है। अब पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, पॉइंट ऑफ व्यू आपका है आपका जो, अ, फर्स्ट पर्सन या सेकंड पर्सन जो आपका नरेटिव टेक्निक में यूज़ होता है, जैसे मैंने पहले भी बताया आई वी आपका क्या है, ठीक है, फिर सेकंड पर्सन में क्या है यू योर, ठीक है, फिर ही इट शी दे, ये आपका थर्ड पर्सन नरेटिव है। तो ये आपका पॉइंट ऑफ व्यू, मतलब कौन, कौन ये चीज़ बोल रहा है, तो इसी के बारे में है। फिर प्लॉट क्या है, प्लॉट में आपका सारा चीज़ जो आपका जितना भी चीज़ है आप पूरा चीज़ को बताते हो कि क्या है। When you are you write a plot summary you are essentially condense a novel into a short essay, ठीक है, touching the key points of the material, मतलब क्या क्या चीज़ आपका स्टोरी में या मटेरियल में है। You will want to introduce the main characters, उसमें क्या है आप इंट्रोड्यूस कर रहे हो प्लॉट में, मेन कैरेक्टर्स क्या है, सेटिंग ऑफ द स्टोरी क्या है, main conflict of the narrative क्या है, including the five basic components of the plot, ठीक है, जैसे इंट्रोडक्शन, फिर rising action, climax, falling action and finally resolution. अगर आप देखोगे आपका जैसे क्वेश्चन आया था कि five elements of a story, ten marks का था, वर्ड लिमिट नहीं था, ठीक है, तो आपको क्या करना है, मिनिमम ये five elements of a story देना है, साथ में अगर हो सके तो ये अगर डायग्राम भी बता दे, और अगर एक लाइन करके अगर यही बता दीजिए कि प्लॉट में फाइव थिंग है तो that will be enough. But key words आपको ज़रूर से देखना है। जैसे प्लॉट में क्या है कि आप कोई चीज़ को समझा रहे हो कि आप इंट्रोड्यूस कर रहे हो द मेन कैरेक्टर्स और सब चीज़ का, तो आप प्लॉट के बारे में आप समझा रहे हो कि क्या प्लॉट है स्टोरी का, क्या चीज़ में आपका है, ठीक है। तो मैं इस चीज़ का एक एग्जाम्पल देके आपको समझाता हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं जैसे बताया कि बिना एग्जाम्पल को मेरे को इंग्लिश का चीज़ मैं समझाता नहीं हूँ, क्योंकि मेरे को जो भी चीज़, अ, बहुत डिफिकल्ट लगता है मैं उसमें एग्जाम्पल लाता हूँ, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर एक्सपोजिशन या बिगिनिंग होता है, से सपोज मैं स्टार्ट करता हूँ मैकबेथ से। मैकबेथ से अगर आप देखोगे कि मैकबेथ का एक राइजिंग एक्शन था, ओके, फिर वहाँ पर एक क्लाइमैक्स आया कि वहाँ पर क्या हुआ कि वो उसने डंकन का मर्डर किया, वहाँ पर आपका राइजिंग एक्शन में वो, अ, जो मैकबेथ का जो वो किंग, किंग होने से पहले उसको पहले जो थेन ऑफ कॉडोर और थेन ऑफ वो सब चीज़ जो टाइटल मिला, फिर वो राजा बना। फिर क्या हुआ कि ऑटोमेटिकली एक कॉन्फ्लिक्ट और क्लाई-, क्लाइमैक्स हुआ, उसके बाद एक फॉलिंग एक्शन हुआ, जहाँ पर आप देख पा रहे हो Macbeth is not in peace, तो एक फॉलिंग एक्शन हुआ है, प्लॉट को समझिए आप, ठीक है, Macbeth is not in peace और लास्ट में क्या हुआ रेजोल्यूशन, जहाँ Macbeth was not leading in peace तो क्या हुआ events leading to the end of the story, जहाँ पर बहुत सारा चीज़ अगर आप देखोगे लेडी मैकबेथ का डेथ हो गया, फिर स्लीप वॉकिंग सीन उससे पहले जो था, तो ये चीज़ मैं इसीलिए समझा रहा हूँ कि जब भी आप चीज़ को विजुअलाइज करोगे आप चीज़ को एक टेक्स्ट के हिसाब से सोचो, ठीक है, आप उसमें एग्जाम्पल्स प्रोवाइड करने का कोशिश करो। एक चीज़ को अगर आपको डिफिकल्ट लग रहा है तो आप उसको दूसरे जगह से खोजने का कोशिश करो कि इसको कैसे करके आप ईजी करोगे, ठीक है। आप प्लेन डेफिनेशन आप रट्टा मार के उसको याद कर सकते हो, बट मेरे, मेरे लैंग्वेज में मैं टेक्निक सिखाता हूँ जो चीज़ में आपको वो चीज़ को अंडरस्टैंडिंग में ईजी हो, ठीक है।
तो यहाँ पर ई एम फॉस्टर यहाँ पर बताया जा रहा है कि प्लॉट क्या है, ठीक है। प्लॉट में जैसे एक्सपोजिशन है, जैसे एक्सपोजिशन आपका हम लोग पैसे भी पहले भी पढ़े थे, एक्सपोजिशन का मतलब क्या है, अब बिगिनिंग ऑफ द स्टोरी, जहाँ पर आप एक चीज़ को एक्सपोज कर रहे हो या कोई चीज़ को समझा रहे हो। फिर कॉन्फ्लिक्ट क्या है, कॉन्फ्लिक्ट आपका कोई स्टोरी में जहाँ पर एक टेंशन जो होता है, जैसे मैकबेथ में हुआ था, टेंशन हुआ था, ठीक है। ये वीडियो थोड़ा लंबा जाएगा क्योंकि Block 2 में थोड़ा कुछ चीज़ समझ, समझाना है। ये कॉन्टेक्स्ट तो स्पेशली इंपॉर्टेंट है। कॉन्फ्लिक्ट आपका जैसे आपका बहुत सारे चीज़ में आप देखिएगा कि मैकबेथ के टाइम में बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट्स होते थे, ठीक है। वहाँ पर क्या है नहीं है, फिर वहाँ पर क्या चीज़ में कॉन्फ्लिक्ट हुआ, फिर क्या टाइप्स ऑफ कॉन्फ्लिक्ट्स है, जैसे डिफरेंट टाइप्स ऑफ कॉन्फ्लिक्ट्स है। यहाँ पर अगर आप देखिएगा जैसे two individuals mostly protagonist, individual versus individual एक है, फिर आपका इंडिविजुअल वर्सेस सोसाइटी है जहाँ कॉन्फ्लिक्ट है। अगर कोई इसमें एग्जाम्पल दे सकिएगा तो इसमें और अच्छा होगा। फिर इंडिविजुअल वर्सेस नेचर है कि इंडिविजुअल नेचर वर्सेस नेचर क्या है। फिर आपका राइजिंग एक्शन, जैसे आपका कोई एक चीज़ पर्टिकुलर चीज़ में कैरेक्टर जो इंट्रोड्यूस्ड है उसके बाद एक कॉन्फ्लिक्ट आता है, स्ट्रगल आता है, ठीक है। फिर क्लाइमैक्स है और फॉलिंग एक्शन है और रेजोल्यूशन है। आप ये चीज़ को एक बार रीड कर लीजिएगा और इसमें एग्जाम्पल्स भी कभी-कभी देने का कोशिश कीजिएगा, ठीक है। फिर स्ट्रक्चर ऑफ नैरेटिव टेक्स्ट क्या है, ओरिएंटेशन है, कॉम्प्लिकेशन है, रेजोल्यूशन है, कोडा है, ठीक है। तो ओरिएंटेशन तो आपको बताया जा रहा है कि बैकग्राउंड कैसा है नहीं है, ठीक है, थीसिस क्या है नहीं है। फिर कॉम्प्लिकेशन क्या है, नैरेटिव टेक्स्ट आप देख लीजिएगा, नैरेटिव टेक्स्ट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके अंदर से आपके चांसेस बहुत ज़्यादा है नैरेटिव टेक्स्ट। फिर आर्ग्यूमेंटेटिव टेक्स्ट, इसके अंदर में मेन जो की पॉइंट्स है इसको याद रखने का कोशिश कीजिएगा, एटलीस्ट जो हेडिंग है उसके बाद उसको आप समझा सकते हैं अगर आप थोड़े से भी रीड कीजिए तो। कॉम्प्लिकेशन में क्या है कि जैसे बॉडी पैराग्राफ है और भी चीज़ है, जैसे रेजोल्यूशन हम लोग ने देखे थे कि जहाँ पर स्टोरी एलिमेंट्स में फॉलिंग एक्शन के बाद एक एंड जो ऑफ द स्टोरी है वो आपका रेजोल्यूशन होता है। और कोडा क्या है, ये आपका अंदर से भी कहीं से भी क्वेश्चन पूछ सकता है, तो आप देख लीजिएगा कोडा इंपॉर्टेंट है। The last part of the narrative structure is known as coda और रीओरिएंटेशन। जो लास्ट नैरेटिव स्ट्रक्चर जो है उसका आपको कोडा या कोडा या रीओरिएंटेशन बोला जाता है। It contains a lesson learn from the entire story and the resolution. तो आपका जो से सपोज जैसे मॉडल होता था ना एक छोटा स्टोरी में, तो वैसे ही टाइप का क्या है कि आपका यहाँ पर पूरा स्टोरी में क्या समझाया गया है, एक बैड एंडिंग या सैड एंडिंग या गुड एंडिंग, इसमें आपको समझ में आता है कि कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो इसके बारे में आपको बताया गया है। It would also be a resolution that the writer reaches and how it changes the writer in the process. However the closing remark is optional in a narrative text. आप कोई चीज़ में इन्फर कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो या कंक्लूजन दे रहे हो कि नहीं दे रहे हो, वो एक वो, वो ऑप्शनल है नैरेटिव टेक्स्ट में, ठीक है। तो the aim of the writer, on the aim of the writer if the writer wants to leave the audience with a moral lesson at the end of the tale. जैसे मैंने बताया, अगर कोई मॉरल लेसन बताया जाता है तो साइड में आप मीन करके लिख दीजिएगा कि ये कोडा या मॉरल लेसन है, कीवर्ड। फिर नैरेटिव टेक्स्ट में यहाँ पर सैम्पल दिया गया है, अंडरस्टैंडिंग कैसे करके आप कीजिएगा।
रीडिंग स्ट्रैटेजीज फिर से स्किमिंग स्कैनिंग है, देख रहे हैं स्किमिंग स्कैनिंग कितना बार पूछा गया है। स्किमिंग स्कैनिंग शायद इस बार भी आ जाए क्योंकि चांसेस बहुत हाई है। I know video थोड़ा लंबा जा रहा है इसीलिए क्वालिटी का इश्यूज हो सकता है, and I am trying my best कि उसका क्वालिटी आप लोग को अच्छा प्रोवाइड किया जाए, बट क्योंकि वीडियो लंबा जाता है तो क्वालिटी यहाँ से डिटोरिएट हो सकता है due to weather conditions. Okay, अब आते हैं हम लोग आर्ग्यूमेंटेटिव टेक्स्ट में। अब आर्ग्यूमेंटेटिव का टेक्स्ट क्या है, उसमें आर्ग्यूमेंट टेक्स्ट अगर आप देखिएगा तो यहाँ पर author presents an argument either for against, for और अगेंस्ट द टॉपिक, ठीक है, with an aim to convince the reader with his own point of view, ठीक है, वो दोनों चीज़ देता है। एंड रिजल्ट में क्या है आप देखिएगा, डेफिनेशन में दोनों में डिफ्रेंशिएट करूंगा, आर्ग्यूमेंटेटिव और परसुएसिव में, ठीक है। एंड रिजल्ट क्या है, रीडर के पास अपना पॉइंट ऑफ व्यू वो अपना रखता है कि वो कन्विंस करना चाहता है, दोनों चीज़ वो बताएगा, प्रोज एंड कॉन्स, ठीक है। The text is formal and academic, बहुत फॉर्मल होता है और अकेडमिक पर्पज़ के लिए यूज़ होता है। जैसे आपके असाइनमेंट में भी था एक, अ, वो आपका आर्ग्यूमेंटेटिव टेक्स्ट दिया गया था। Okay, hence all the arguments given in the text are solidly backed by hard evidences like facts, important words, facts, statistics, surveys, reports etcetera. According to 99%, according to 9.1%, ऐसे करके, ठीक है, वहाँ पर फैक्ट्स दिया जाता है, according to this report, something like that. उसी में आप समझ जाइएगा कि दिस इज आर्ग्यूमेंटेटिव टेक्स्ट, ठीक है, which entail an in-depth knowledge and research regarding the topic. Research, okay, it may include quotes from experts as well. Experts से भी quotes रह सकता है। The writer researches on the topic, um, and takes a side and then tries to get the reader to recognize the validity of his argument. तो वो argument के बारे में वो कोशिश करता है कि वो समझा पाए। फिर argumentative text offers facts, reasons and evidences to support the author's argument. एक यहाँ पर facts और, अ, चीज़ दिया जाता है, एविडेंसेस दिया जाता है। और स्ट्रक्चर ऑफ आर्ग्यूमेंटेटिव टेक्स्ट क्या है, जैसे फर्स्ट पैराग्राफ में क्या है यह आप देखिएगा कि clear, concise and defined text statement बताया जाता है, ठीक है। फिर बॉडी पैराग्राफ में आपका comprise the topic sentence, topic sentence दिया जाता है, making a claim followed by the explanation and example in support of the claim. तो आपको एक टॉपिक सेंटेंस दिया जाता है जिस टॉपिक सेंटेंस में इज अ क्लेम और एन असर्शन। देखिए एक थीसिस स्टेटमेंट था जो आप लोग ने पहले पढ़ा था, एक टॉपिक सेंटेंस है। अगर किसी का BEGS 183 कोर्स है तो ये सब चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो टॉपिक सेंटेंस और थीसिस स्टेटमेंट, ठीक है। तो मैं एक साथ एक कोर्स में जब बात करता हूँ तो दूसरे कोर्स का भी कभी-कभी आ जाता है। तो आप देखिएगा टॉपिक सेंटेंस, फिर ये सब थीसिस स्टेटमेंट, ये भी बहुत ज़रू-, ज़रूरी है आप लोगों को जानने के लिए जब भी आप पैसेज या पैराग्राफ के बारे में आप डिस्कस कर रहे हो, ठीक है। तो it is a declaration which states the main idea, जो आपका मेन आइडिया है वो आप डिस्कस कर रहे हो। और after the declaration the writer presents reasons through examples और फैक्ट्स to just his claim, to justify his claim. तो वो जो है ना वो रीज़न या चीज़ को वो डिस्कस करने की कोशिश करता है, ठीक है। फिर यहाँ पर बहुत सारा चीज़ दिया जाता है। Conclusion of the argument, argumentative essay is not the restating of the thesis statement presented in the first paragraph. तो अगर आप देखिएगा यहाँ पर क्या है कि ये जो थीसिस स्टेटमेंट जो आपका, अ, पहले में आपका फर्स्ट पैराग्राफ में दिया गया है वो आपका सेम नहीं रहेगा, ठीक है, वो अलग होगा, मतलब कंक्लूजन में वो आपका डिफरेंस करेगा, ठीक है। फिर यहाँ पर कुछ सैम्पल्स है, ये आप चीज़ देख लीजिएगा। मेरा मेन चीज़ जो था मैंने एक्सप्लेन किया कि कैसा टाइप का वो चीज़ है। यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स है, क्योंकि वीडियो ऐसे ही लंबा हो गया है तो मैं सारा चीज़ मैं रीड नहीं करूँगा। फिर से स्किमिंग स्कैनिंग आया है तो स्किमिंग स्कैनिंग आप देख लीजिएगा, स्किमिंग स्कैनिंग शायद फिर से यहाँ पर आ सकता है, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ क्वेश्चन आता है बहुत टाइम में कि आप आर्ग्यूमेंटेटिव टेक्स्ट और नरेटिव टेक्स्ट में, आर्ग्यूमेंटेटिव टेक्स्ट और परसुएसिव टेक्स्ट में कैसे करके समझे अगर वो पैसेज में दिया जाए तो, ठीक है। कुछ भी उन लोग पूछ सकता है, क्योंकि ये सब चीज़ में ना आपको ये भी पूछ सकता है कि ये डेफिनेशन क्या है या ये चीज़ क्या है नहीं है, ये सब चीज़ आपको बताना है, ठीक है। अब परसुएसिव टेक्स्ट क्या है? परसुएसिव टेक्स्ट या to convince, from the word itself to convince, two words में आप ये चीज़ को देख लीजिए। How you try to convince them, आप कोई चीज़ को कन्विंस करना को कोशिश करते हो। आपको कोई भी चीज़ चाहिए अपने पेरेंट्स से या कोई भी चीज़ से तो आप परसुएट करना चाहते हो। अगर आपको कोई चीज़ में मोबाइल चाहिए या कोई आपको गैजेट्स चाहिए, कोई भी चीज़ चाहिए तो आप परसुएट कर रहे हो या कन्विंस करने की कोशिश कर रहे हो कि आप मेरे को ये चीज़ दे दो और मैं अच्छे से मार्क्स लाऊंगा, या आप मेरे को ये कर दो तो मैं आपका सारा बात सुनूंगा, ठीक है। This is called convince your parents, this is called persuasion या कन्विंसिंग चीज़, जो आप कोई चीज़ को कन्विंस करना चाहते हो, ठीक है। It refers to the act of trying to convince someone to agree with your point of view. आपका जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो आपको यहाँ पर करने की कोशिश कर रहे हो। If you think about it will be surrounded with the persuasion in your in our daily lives. आप देखिएगा बहुत सारे टाइम में हम लोग कोशिश करते हैं कि आप मुझे ये दे दो तो मैं ये काम कर लूँगा, ठीक है। We may not realise it but we are constantly being convinced about how we lead our life. तो हम लोग कैसे करके लीड करते हैं अपने लाइफ्स को, वो चीज़ हम लोग समझाते हैं। For instance advertisement that you read in the newspapers और watch on TV, they all are trying to persuade you on something on the other. तो एक जैसे न्यू सेलफोन है, कोई चीज़ में आपका जैसे एडवर्टीजमेंट हुआ, जैसे आप देख सकते हो हेल्प मी रीड दिस। फिर यहाँ पर pathos, logos, ethos, logos, pathos, ये सब चीज़ के बारे में बताया गया है, जो आपका अगर आप देखोगे तो एरिस्टोटल का कुछ चीज़ है, ठीक है। According to Aristotle three modes of persuasion जो है एथोस, लोगोस, पैथोस। एथोस क्या है इसके बारे में शॉर्ट में मैं बता देता हूँ, इससे ये आपका परसुएसिव टेक्स्ट में अगर आप देखोगे यूज होता है। Logos refers to the logic address to the rational mind, जो आपका लॉजिक जो है आपका कोई भी चीज़ में आप दे रहे हो तो आप लॉजिक दिखा रहे हो कि ये चीज़ है इसीलिए आपका ऐसा होना चाहिए, ठीक है। Ethos refers to the ethical persuasion which also comes from the credibility of the writer. मतलब कोई चीज़ को आप एथिकली आप उसको प्रूव करना चाहते हो कि ये चीज़ आपका होना चाहिए, अकॉर्डिंग टू दिस ये आपका होना चाहिए, ठीक है। तो आपको एथिकली आप चीज़ को कन्विंस करने की कोशिश कर रहे हो, ठीक है। फिर आपका देखिएगा the appeal is made through, फिर लोगोस क्या है कि logic address to the rational mind. तो रैशनल माइंड में आप लॉजिक प्रेजेंट करते हो तो वो लोगोस कहा जाता है। तो आप देखिएगा एथोस से मतलब एथिक, लोगोस से मतलब लॉजिक। तो जिस वर्ड से है वही से आपका दो वर्ड का आप वर्ड को याद कर सकते हो। फिर वहाँ पर फैक्ट्स, फिगर्स, रिसर्च ये सब चीज़ का है और ये आपका परसुएसिव टेक्स्ट का समझाने के लिए है। फिर पैथोस क्या है? Pathos is a reader emotional response, यह आपका पैथोस या इमोशन, ठीक है। तो पैथोस का मतलब क्या है कि emotional response among the readers. तो पैथोस uh, जो emotional response of the readers है वो आपको बताया जाता है, जैसे fear, anger, sadness, pity, horror, disgust, excitement, ये सब चीज़ में आपको बताया जाता है। फिर आप एम्पैथी के बारे में आप जानते होंगे कि एम्पैथी और सिंपैथी का मतलब क्या है। सिंपैथी आप बोल रहे हो कि मेरे को बहुत दुख हुआ है, एम्पैथी में आप लिटरली फील कर रहे हो कि उसमें क्या बीत रहा है, आप उसको सहानुभूति दे रहे हो और आप एक चीज़ में लिटरली फील कर रहे हो कि मेरे को भी ख़राब लग रहा है, you are also feeling sad और हैप्पी विद दैट पर्सन, तो आप एम्पैथी, एम्पैथी देते हो उसमें, ठीक है। तो usually evoked by the writer, empathy is the reader in the reader is usually evoked by the writer. तो राइटर क्या करता है कि वो एम्पैथी एक जो है ना वो इमोशनल चीज़ को, एक चीज़ को, रिस्पॉन्स को वो कोशिश करता है, ठीक है। राइटर्स का काम ही होता है कि अपने राइट जो वर्क है वो लोगों को कैसे करके उसमें डिफरेंस ला पाए, ठीक है। In these essays do not use facts and figures as evidence in the support of this perspective. एक चीज़ देखिए, परसुएसिव में आपका फैक्ट्स फिगर्स का बात नहीं है, ठीक है, जैसे आपका आर्ग्यूमेंट्स में था, एक डिफरेंस आपका आ गया और आपको ये चीज़ देखना है, यहाँ पर फैक्ट्स फिगर्स डाटा ये सब चीज़ नहीं है, ठीक है। तो so it becomes very important for the writer to present the views in a credible manner. तो ये आपका क्या यूज यूज करता है, जैसे एथोस यूज करता है। This credibility of the writer is known as ethos या एथिक, जिसको ब-, हम लोग पहले भी पढ़े थे, एथिकल परसुएशन, ठीक है। The reader should be able to trust the writer in order to agree with the convince by the writer. तो वो कन्विंस करने की कोशिश करता है और, uh, proper use and command over, over the language, तो कमांड ओवर द लैंग्वेज के बारे में यहाँ पर बताया जा रहा है। फिर ग्रामेटिकल एरर्स और inconsistent use of sentence structure could lead the readers astray. तो आपका ये चीज़ देखना पड़ेगा कि ग्रामेटिकल एरर्स और इनकंसिस्टेंट यूज ना हो, ठीक है। तो आर्ग्यूमेंटेटिव ऐसे में डिफरेंस ये आ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए, आप देख लीजिएगा। अगर डिफरेंस आए तो ये ऐसा टाइप का क्वेश्चन आ सकता है, क्योंकि ये बहुत ही बहुत ही कम डिफरेंस है ये दोनों में, बट है, ठीक है। इसके लिए आपके पैसेज के लिए भी अगर ये डेफिनेशन ना भी पूछे तो आप ये चीज़ याद रखना कि कैसे करके ये डिफरेंस करता है। जैसे आर्ग्यूमेंटेटिव ऐसे में ये लॉजिक देता है, ऐसे में परसुएसिव ऐसे में इमोशन है, ठीक है। ये आपका एकेडमिक इन नेचर है, ये आपका इनफॉर्मल स्टाइल है, it seeks to evoke emotion, ये आपका इमोशंस के लिए आप परसुएसिव ऐसे यूज़ करते हो। The aim is to present the arguments as a valid and reasonable. यहाँ पर क्या है कि the aim is to convince the readers with the writer's point of view, persuasive essay में। फिर art hard evidences are use like statistic, surveys, experts etcetera. यहाँ पर heartfelt emotions are use to arouse sympathy of the reader. तो यहाँ पर हार्टफेल्ट इमोशंस मतलब उस चीज़ को, कोई चीज़ को कन्विंस करने के लिए आप चीज़ को समझाने की कोशिश करो। Appeals to the mind of the reader, appeals to the emotions in the reader, ठीक है। मोर और लेस यहाँ पर सेम है। फिर यहाँ पर क्या है, ये लॉजिकल है, ये आपका emotional response to the cause है, ठीक है। फिर writer takes to an into account of opposing conflicting views as well, तो writer does not include alternate arguments, उसमें कोई आर्ग्यूमेंट्स नहीं दिया जाता है। फिर अगर देखिएगा तो मेन क्या है, requires thorough research of the topic to present a coherent argument. आपका एक आर्ग्यूमेंट देने के लिए थॉरो रिसर्च करना पड़ेगा, जैसे डार्ट्स, डेटा, फिगर्स, एस्पेक्ट्स, ये सब चीज़ को समझाने के लिए। Requires an understanding of the audience in order to appeal to their emotions. तो इमोशंस में क्या है ये चीज़ आपको समझाना है। Tone of the essay is calmer, the tone of the essay is emotional and aggressive. तो आर्ग्यूमेंटेटिव एसे में बहुत वो काम रहता है, ठीक है। तो एग्जाम्पल डेटॉल सोप में अगर आप देखिएगा 90% ऑफ the dermatologist, 98% according to this idea. फिर जैसे एग्जाम्पल में अगर आप परसुएसिव में देखिएगा तो जैसे लॉस्ट पपी में आप देख सकते हैं, how much do you love me, ऐसे करके कुछ है। तो बहुत सारा एड्स में भी आप देखिएगा बहुत सारा परसुएसिव चीज़ दिया जाता है। तो यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस भी दिया है कि smoking is injurious to health, ऐसा भी दे सकता है कि passage on the same topic दे सकता है। चांसेस है क्योंकि ये सब चीज़ में पैसेज भी अ, आपको दे सकता है, बट आपको ये जो चीज़ है, जो स्ट्रक्चर जो है, जो डेफिनेशन है, ये चीज़ को आपको समझना है, जो मैंने समझाने का कोशिश किया है, ठीक है। तो ये आपका कुछ पैसेज है जैसे यहाँ पर दिया गया है, ये आप रीड कीजिएगा, जैसे कैसे करके आप एक्सप्लेन करते हो, कैसे चीज़ करते हो। तो ये वीडियो यहाँ तक ही सबसे इंपॉर्टेंट था, प्रैक्टिस टेक्स्ट यहाँ तक ही इंपॉर्टेंट था, ये Block 2 का जितना मेरे को लगता है कि इंपॉर्टेंट है मैंने समझाया, और आप ये सब चीज़ को एक बार ज़रूर से देख लीजिएगा, ठीक है। So that is it for today. और भी वीडियोस आएगा, I think so I took a long time to explain all the things, but ये ज़रूरी भी है कि आप चीज़ को समझे।